हेलो फ्रेंट्स आज का जो वीडियो है यह LG का 32 इंच का LED टीवी है इसकी जो पैनल है इसमें क्या गड़बड़ी हो रही है आईए देख लेते हैं इसमें मैंने यूनियर्सल बोर्ड के साथ कनेक्ट किया हुआ है इस पैनल को और आप देखेंगे कि ब्रॉड होरीजंटल ल करेंगे उसके लिए पहले हमें कुछ important voltages चेक करने होंगे सबसे पहले हम important voltages चेक कर लेते हैं यहां पर VCC supply 3.3 volt OK है VTL यहां हम देख सकते हैं minus 5 volt OK है यहां आप देख सकते हैं 16.8 volt आ रहा है सो यह OK है यहां पर marking में VDD लिखा है सो पैनल टू पैनल यह वेरी करता है और V input जो कि 12 volt input यहां हो रहा है आप देख सकते हैं 11.45 मैंने universal board से connect किया ऐसे और VGH supply हम चेक कर लेते हैं यहां पर 26.6 volt आ रहे हैं वी कॉम सप्लाई हम देख लेते हैं वी कॉम सप्लाई यहां पर 6.75 volt OK है तभी अभी हम पैनल की साइड देख लेते हैं पैनल की साइड क्या गड़बड़ी है इसमें चार source कॉफ है दो राइट साइड में है और दो लेफ्ट साइड में यहां पर आप देखेंगे नीचे राइट साइड वाली जो कॉफ है वो जली वी है जो gate signals जा रहे हैं वहां से ही ज problem है इसको solve किया जाए fix करने की कोशिस कर रहे हैं आप देख सकते हैं number of cough 4 है यह दूसरी यह तीसरी यह चौथी इसमें यह चौथी cough main cough है so right side की जो हमारी cough है जली हुई है so उसे गर जो हम gate line से gate signal जो है जो जला हुआ है उसे cut कर दे तो इस problem को solve किया जा सकता था तो हमने उसे cut कर दिया है आप देख सकते हैं और यह जो problem है यह solve हो चुकी है अब हम इसे टीवी में connect करके देख लेते हैं फूरी तरह से जो cabinet में इस type का result आ रहा है अब इसमें लोके हो चुका है जो problem थी इसमें बंच चालू हो रहा था वो नॉर्मल हो चुका है आप टीवी इसमें gate tracks जल चुकी थी cough की हमने उसे cut करके repair कर दिया तो दोस्तों अगर जो यह video आपको अच्छा लगता है तो like कीजिए अपने दोस्तों को यह video पहुंचाना चाहते हैं तो share button का use कर सकते हैं share कीजिए अपने दोस्तों को यह video और अब तक मेरी channel subscribe ना कियो तो subscribe जरूर करें और साथ में notification bell भी दबा दे ताकि मेरे जो latest video है उसक देखने मिलेंगे और सबसे पहले मेरा वीडियो देख पाओगे शुक्रिया दोस्तों थैंक्स लॉट बाई